हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। तो AGRICULTURE SUPERVISOR वैकेंसी 2021 के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के अपनी टेस्ट सीरीज ले रहे थे। तो आज अपनी सेकंड क्लास है टेस्ट सीरीज की। पीछे क्लास इस टेस्ट सीरीज की हो चुकी है, जिसके अंदर इससे पीछे के क्वेश्चन है, तो वो आप टेस्ट सीरीज अगर आपने नहीं देखी तो वो आप पीछे क्लास ज़रूर देख लें। तो अपने स्टार्ट करते हैं। हर रोज़ की तरह आपका होमवर्क, तो बहुत से बच्चों ने होमवर्क कर रखा है और बहुत सौ ने नहीं किया, तो वो सुन ले इसका आंसर क्या है। तो क्वेश्चन नंबर इकसठ, जो कि मैंने आपको कल होमवर्क दिया था, भारत में किस फल का उत्पादन सर्वाधिक होता है? ऑप्शन ए केला, बी आम, सी अमरूद और सी अंगूर और डी अमरूद। तो इसका राइट आंसर है जो कि है केला, यानी कि भारत में केले का उत्पादन सर्वाधिक होता है फलों के अंदर अपने जाने तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंगूर लता किस फसल की किस्म है? बैंगन की, अंगूर की, मिर्च की, टमाटर की। तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए किसकी किस्म है ये। तो इसका राइट आंसर है जो कि है टमाटर, यानी कि अंगूर लता है ये टमाटर की एक अच्छी वेराइटी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरसठ, जब ठंडी सतह पर नमी का संघनन छोटी बूंदों के रूप में होता है तो क्या कहलाते हैं? तो उसको अपने क्या कहते हैं, यानी कि वो टर्म क्या कहलाती है? तो ओस कहलाती है, ओला, बर्फ, कोहरा। जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए, ओला, ओस, ओला, बर्फ, कोहरा, तो निम्न में से कौन सा है? तो इसका राइट आंसर है जो कि है ए, यानी कि ओस। तो जब छोटी छोटी बूंदें होगी वो एक सतह पर संघनन होगी तो अपने उसको ओस बोलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौंसठ, एरोइंग से क्या तात्पर्य है? तो एरोइंग से क्या तात्पर्य है? धान में बाली निकलना, बी केले में फूल बनना, सी गन्ने में फूल निकलना, डी प्याज में फूल निकलना। तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए कि एरोइंग का क्या मतलब है। तो इसका राइट आंसर है जो कि है सी, यानी कि गन्ने में फूल निकलना है तो उसको एरोइंग बोलेंगे। और इसका जो पुष्पक्रम होता है गन्ने का उसको एरो बोलते हैं, इसलिए इसको एरोइंग बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पैंसठ, निम्न में से कौन सा रसायन पौधों से फूलों का गिरना कम करता है? तो कौन सा रसायन करता है? Gibberellic acid, kinetic, C ethylene, D auxin. तो इसका राइट आंसर है जो कि है डी, यानी कि ऑक्सिन होता है वो एक ऐसा रसायन है जो कि फूलों का गिरना कम कर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियासठ, आलू के प्रजनन केंद्र पर्वतीय क्षेत्रों में क्यों स्थित है? तो पर्वतीय क्षेत्रों के अंदर क्यों स्थित है? आलू पहाड़ी क्षेत्र में अच्छा उगता है, बी पहाड़ी क्षेत्रों में आलू की गुणवत्ता अच्छी होती है, सी पहाड़ी क्षेत्रों में आलू पूरे साल भर उगता है, डी आलू का मैदानी क्षेत्रों में फूल नहीं बनना। तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए कि आलू के जो प्रजनन केंद्र है वो पर्वतीय क्षेत्रों के अंदर क्यों पाए जाते हैं। तो इसका राइट आंसर है जो कि है डी, यानी कि आलू का मैदानी क्षेत्रों में फूल नहीं बनता। तो आलू का जो मैदानी क्षेत्र है उसके अंदर फूल नहीं बनता, इसलिए पहाड़ी क्षेत्रों के अंदर इसका प्रजनन केंद्र होता है। Clear. Next question, alternate blight, alternate bearing किस फसल से, किस फसल की मुख्य समस्या है? या अल्टरनेट ब्लाइट भी बोल सकते हैं इसको, नींबू की, अमरूद की, पपीता की, आम की। तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए। तो इसका राइट आंसर जो कि है डी, यानी कि आम। अल्टरनेट बियरिंग आम की एक मुख्य समस्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूसा दीपाली अगेती किस्म है, तो किसकी किस्म है? पत्ता गोभी की है, फूल गोभी की है, गांठ गोभी की है, मूली की है। तो इसका राइट आंसर है जो कि है बी, यानी कि पूसा दीपाली है जो फूल गोभी की गोभी है उसकी एक किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनहत्तर, भारत में विश्व का कुल फल उत्पादन में हिस्सा है, तो कितना हिस्सा है? सात परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट, बारह परसेंट। तो भारत में विश्व का कुल फल उत्पादन का जो हिस्सा है वो दस परसेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सत्तर, फल वृक्षों में अकार्बनिक खाद उर्वरकों का उपयोग करने का उपयुक्त समय कौन सा है? नवंबर, दिसंबर, अगस्त, सितंबर, मई, जून या फरवरी, मार्च। तो फरवरी मार्च होता है जो उसके अंदर अकार्बनिक जो खाद होती है उनका बहुत ही उपयुक्त समय है उपयोग करने का फल वृक्षों के अंदर, फरवरी मार्च के अंदर अपने को उपयोग करनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, केला के पनामा विल्ट रोग की रोकथाम की जाती है तो किससे की जाती है? जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में अंदर आंसर दीजिए। मर्दा में चूने का छिड़काव करके, जिंक का छिड़काव करते करके, सल्फर का छिड़काव करके या कॉपर कवकनाशी का छिड़काव करके।
तो अपने मृदा में चूने का छिड़काव करके जो केले का पनामा विल्ट होती है उसको अपने रोक सकते हैं या ये इसकी रोकथाम है, उसका अपने मैनेजमेंट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, मिर्च में लाल रंग किसके कारण होता है? जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर बता दीजिए, बहुत बार बताया हुआ आपको ये क्वेश्चन, जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए। कैप्सिथिन, कैप्सिसिन, दोनों या एंथ्रोसाइनिन? तो इसका राइट आंसर है जो कि है कैप्सीथीन। कैप्सीथीन के कारण मिर्च का जो लाल रंग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हजारा गेंदा की बीज दर कितनी होती है? तो हजारा जो गेंदा है उसकी बीज दर कितनी होती है? एक से दो किलो, दो से पाँच किलो, पाँच से छः किलो और दस से दस किलो प्रति हेक्टेयर। तो इसका राइट आंसर जो कि है एक से दो किलो प्रति हेक्टेयर इसकी बीज दर होती है हजारा गेंदे की। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, आम में परागण मुख्यतः किस कीट के द्वारा होता है? आम के अंदर परागण मुख्यतः किस कीट के द्वारा होता है? घरेलू मक्खी के द्वारा, मधुमक्खी के द्वारा, डिप्टेरस मक्खी के द्वारा या सफेद मक्खी के द्वारा? जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर है जो कि है घरेलू मक्खी के दानी, यानी कि डोमेस्टिक फ्लाई होती है उसके कारण आम के अंदर परागण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्याज की बीज दर कितनी होती है? प्याज की बीज दर कितनी होती है? पाँच से छः किलो, छः से बारह, बारह से पंद्रह और सोलह से बीस। तो जल्दी से जल्दी बताइए इसका आंसर क्या है। तो प्याज की जो बीज दर होती है वो होती है आठ से बारह किलो प्रति hectare. Next question, question number छिहत्तर, सिट्रस फलों में पत्ती मोड़क रोग किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? तो किस पोषक तत्व की कमी के कारण होता है? जिंक की, मोलिब्डेनम की, बोरोन की या नाइट्रोजन की? तो ये बोरोन की कमी के कारण जो सीट्रस फल है उसके अंदर पत्ती मोड़क रोग हो जाता है, यानी कि लीफ कर्ल रोग अपने उसको बोल सकते हैं, ये हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सतहत्तर, अंगूर में प्रसारण की व्यापा, ये व्यापारिक विधि कौन सी है? यानी कि अंगूर के अंदर प्रोपोगेशन है वो कौन सा कॉमर्शियल मेथड है, उसके अंदर कौन सा काम मिला जाता है प्रोपोगेशन का? दृढ़ काष्ठ कलम, मुर्द काष्ठ कलम, लेयरिंग, बीज के द्वारा। तो जो ये अंगूर होता है उसके अंदर अपनी दृढ़ काष्ठ कलम का उपयोग करते हैं प्रोपोगेशन के अंदर कॉमर्शियल रूप के, अगर अपने कॉमर्शियल लेवल पे बात करें जब। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठहत्तर, मोटोकिंग प्रक्रिया किस फल वृक्ष में की जाती है? पपीते के अंदर, आम के अंदर, सेब के अंदर, केला के अंदर। तो ये जो क्रिया होती है मोटोकिंग प्रक्रिया, ये केले के अंदर की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमरूद किला इलाहाबादी सफेदा की अंबर बहार अम्बे बहार फसल पर यूरिया की कितनी प्रतिशत मात्रा का स्प्रे किया जाता है? तो पाँच से छः प्रतिशत, सात से आठ प्रतिशत, दस से ग्यारह प्रतिशत और बारह से चौदह प्रतिशत। तो अपने दस से बारह प्रति, दस से ग्यारह प्रतिशत अपने यूरिया का जो स्प्रे है उसके अंदर अपने करते हैं। इलाहाबादी सफेदे की अम्बे बाहर पर अपने दस से ग्यारह प्रतिशत यूरिया की स्प्रे करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अस्सी, टमाटर के केचप में प्रयोग होने वाले रसायन का नाम क्या है? तो क्या है? के एम एस, चीनी, नमक, सोडियम बेंजोइड। तो सोडियम बेंजोइड है वो केचप के अंदर रसायन के रूप में काम लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यासी, गाय की विदेशी नस्ल में सबसे अधिक गर्मी सहनशील नस्ल कौन सी है? तो कौन सी है? जर्सी है, ब्राउन स्विस है, होल्स्टीन फ्रीजियन है या आयर सायर है? तो कौन सी है? तो जो ये ब्राउन स्विस है ये अधिक गर्मी सहनशील वाली नस्ल है गाय की, विदेशी और अपनी बात करें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, गाय की विदेशी नस्लों में किसके दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? तो Guernsey, brown Swiss, Jersey, Holstein Friesian. तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। तो इसका राइट आंसर है जो कि है जर्सी। अगर आपको क्लास अच्छी लग रही है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। किसी भी प्रकार की कोई भी समस्या है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बताएं। किसी को पर्सनली कुछ पूछना है तो इंस्टाग्राम का डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया गया है, वहाँ पे आप मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी क्वेश्चन का आंसर गलत लगता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर बता दें, अपने उसको नेक्स्ट क्लास के अंदर सही करके आपके सामने लेके आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरासी, गाय के दुग्ध का पीलापन किसके कारण होता है? केसिन के कारण, कैरोजेंथिन के कारण, कैरोटीन के कारण, जेंथोफिल के कारण। जल्दी से जल्दी बताइए इसका आंसर क्या है। तो गाय का जो दूध होता है उसके अंदर पीलापन कैरोटीन के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरासी, पश्मीना ऊन किससे प्राप्त होती है? भेड़ से होती है, खरगोश से होती है, ऊंट से होती है, बकरी से होती है। जो ये पश्मीना ऊन होती है ये किससे प्राप्त होती है? तो ये बकरी से प्राप्त होती है। क्वेश्चन नंबर पिचासी, विश्व की प्रथम कायिक विधि से उत्पन्न क्लोन भेड़ का क्या नाम है? तो कौन सी भेड़ थी वो? डोली, मोली, गरिमा, सोली। तो इसका राइट आंसर है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, आप सभी जानते हो, साथ में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो उस भेड़ का नाम था डोली भेड़। क्वेश्चन नंबर छियासी, मवेशी प्लेग किसका अन्य नाम है? लंगड़ी का, एंथ्रेक्स का, राइंडरपेस्ट का, खुर पक्का मुंह पक्का का। तो मवेशी प्लेग किसका नाम है? तो ये है ऑप्शन सी राइंडरपेस्ट का ये मवेशी प्लेग नाम है, rinderpest. Next question, question number सतासी, उनकी फैक्ट्री में काम करने वाले लोगों में होने वाला मवेशी बीमारी कौन सी है? तो एंथ्रेक्स है, पशु प्लेग है, थनैला है या लंगड़ी है? तो कौन सी बीमारी हो जाती है? तो एंथ्रेक्स होती है, वो बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अट्ठासी, भारत में कुल दुग्ध उत्पादन में भैंस का कितना प्रतिशत योगदान है? तो कितने प्रतिशत योगदान है? पैंतालीस प्रतिशत, बावन प्रतिशत, पचास प्रतिशत और साठ प्रतिशत। जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन के अंदर बताइए। तो बावन प्रतिशत योगदान है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दुग्ध स्राव का प्रारंभ कहलाता है, क्या कहलाता है? दुग्ध स्राव का प्रारंभ होता है वो क्या कहलाता है? लैक्टोजेनेसिस, गैलेक्टोजेनेसिस, गैलेक्टोपीसियोसिस, प्रोलैक्टोजेनेसिस। तो इसका राइट आंसर है जो कि है लैक्टोजेनेसिस कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नब्बे, भेड़ की तिरकाजी नस्ल कौन सी है? मेरोनी है, चोकला है, सोनाड़ी है या लोही है? जल्दी से जल्दी बताइए इसका राइट आंसर क्या है। तो जो सोनड़ी है ये भेड़ की तिरकाजी नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इक्यानवे, विश्व की 80 प्रतिशत ऊन उत्पादन भेड़ की किस नस्ल से प्राप्त की जाती है? तो किस नस्ल से प्राप्त की जाती है? मेरिनो से, जैसलमेरी से, चोकला से, मारवाड़ी से। तो इसका राइट आंसर है ए, यानी कि मेरिनो नस्ल से 80 प्रतिशत ऊन प्राप्त की जाती है भेड़ की नस्लों में अगर बात करें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बानवे, मूंगफली यानी कि ऑयल केक की खली, मूंगफली की जो खली होती है उसको बोलते हैं ऑयल केक, पशुधन हेतु एक उत्तम स्रोत है। तो किसका स्रोत है? खनिजों का, विटामिन का, प्रोटीन का, वसा का। तो जल्दी से जल्दी बताइए किसका स्रोत है। तो जी ये मूंगफली का केक होता है, ये प्रोटीन का अच्छा स्रोत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तिरानवे, अच्छी गुणवत्ता का दही जमाने के लिए दुग्ध का तापमान कितना होना चाहिए? इक्कीस डिग्री, पच्चीस डिग्री, चौंतीस डिग्री, चालीस डिग्री। तो इक्कीस डिग्री तापमान होना चाहिए। अगर अपने को दूध दही जमाना है उत्तम गुणवत्ता वाला तो उसका दूध का 21 डिग्री टेम्परेचर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौरानवे, खुली पशुशाला में वयस्क भैंस को कितने स्थान की आवश्यकता होती है? दस से अस्सी से सौ वर्ग फीट, सौ से एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस से डेढ़ सौ, डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर वर्ग फीट। तो कितने वर्ग फीट की आवश्यकता होती है?
तो भैंस के लिए 100 से 125 वर्ग फीट जो एरिया होता है वो उपयुक्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पिचानवे, बकरी की नस्ल जो सबसे सुंदर व सिटी गोल्ड के नाम से जानी जाती है, कौन सी जानी जाती है? जमरापुरी, बारबारी, सिरोही, जकराना। तो कौन सी नस्ल है जो जानी जाती है इस नाम से? तो जो ये बारबरी जो नस्ल है ये सबसे सुंदर सिटी गोट के नाम से जानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छियानवे, दूध का आपेक्षिक घनत्व दूध निकालने के कितने समय बाद ज्ञात करते हैं? तो कितने समय के बाद में ज्ञात करते हैं? आधे घंटे बाद, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, ढाई घंटे के बाद। तो कितने घंटे अपने टाइम के बाद अपने आपेक्षिक घनत्व जो ज्ञात करते हैं? तो एक घंटे के बाद अपने आपेक्षिक घनत्व है वो ज्ञात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय दुग्ध उत्पादन विकास बोर्ड एन डी डी बी उन्नीस सौ पैंसठ कहाँ स्थित है? तो कहाँ पे? आनंदपुर गुजरात, आनंद गुजरात, हिसार हरियाणा, करनाल हरियाणा, जयपुर राजस्थान। तो कहाँ पे स्थित है? तो ये है जो आनंद गुजरात के अंदर एन डी डी बी स्थित है और 1965 के अंदर ये इसकी स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर अठानवे, गाय के घी का रिचर्ट माइसन माइसल मान कितना होता है? सॉरी, गाय के घी का रिचर्ट माइसल मान कितना होता है? 20 से 22, 22 से 24, 24 से 26 और 26 से 28। तो जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए कितना होता है। तो जो ये गाय के घी का रिचर्ड मान होता है ये 26 से 28 होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर निन्यानवे, वीर्य संरक्षण हेतु सबसे अच्छा पीएच मान कितना होता है? तो कितना होता है? छः पॉइंट पाँच, सात, छः पॉइंट आठ, सात पॉइंट दो। जल्दी से जल्दी कमेंट सेक्शन में बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। तो वीर्य संग्रहण के लिए 6.8 पीएच मान उपयुक्त रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 100, गाय भैंस में गर्भाधारण का परीक्षण गर्भित होने के कितने बाद में किया जाता है? कितने दिन के बाद में अपने ज्ञात करेंगे ये गाय या भैंस है ये गर्भित हो चुकी है? 60 से 90 दिन, 30 से 60 दिन, 90 से 120 दिन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर जो कि है 60 से 90 दिन के बाद में अपने ज्ञात करते हैं कि भैंस गर्भित हुई है या नहीं हुई। तो आज की ये टेस्ट सीरीज है ये अपनी पूरी हो चुकी है और अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और मिलते हैं अपने नेक्स्ट टेस्ट सीरीज़ के अंदर। अब अपने अलग टेस्ट सीरीज़ करेंगे। ये टेस्ट सीरीज़ अपनी दो क्लास के अंदर पूरी हो गई है और हर रोज़ अपने साढ़े सात बजे ऑनलाइन क्लास लगती है टेस्ट सीरीज़ की, जिसके अंदर अपने टेस्ट सीरीज़ हल करते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर, तब तक के लिए बाय और ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें।